Good morning everyone. आज हम करने वाले हैं ट्वेंटी थर्ड ऑफ OCTOBER के द इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर का analysis and the first article is India sends medical supplies disaster relief aid to war torn Gaza by Egypt. तो पहली बात तो कि ये हमारे लिए कैसे इंपॉर्टेंट है, यानी कि आप सब जो बच्चे हैं यूपीएससी के लिए उनके लिए ये काम आएगा पेपर। अगर मैं बात करूँ प्री की तो प्रीलिम्स से इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट अगर बात करें मेंस की तो मेंस के लिए ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा पेपर जो जीएस आपका टू होता है, यानी कि जिसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशन या इंटरनेशनल रिलेशन जो पढ़ना पड़ेगा। अब आप बोलेंगे ये तो एक एड की बात है, इसमें क्या इतना इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप इस न्यूज़ का रेफरेंस दे सकते हो, आप बता सकते हो कि कैसे इंडिया की जो पॉलिसी रही है, चाहे वो श्रीलंका की तरफ हो, चाहे वो कोरोना के टाइम में दूसरे देशों को वैक्सीन पहुंचाने की हो, जो भी हमारे नेबर्स थे साउथ अफ्रीका, म्यांमार, बांग्लादेश, इन सभी कंट्रीज़ को इंडिया ने अपनी जो वैक्सीन है वो एड, ह्यूमैनिटेरियन एड के रूप में प्रदान की गई थी। और हमारा जो इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है उसका जो मेन कंपोनेंट है जिसको बोलते हैं वासुदेवाय कुटुंबकम, यानी कि एक ही अर्थ जो पूरी की पूरी है वो एक ही घर है, एक ही फैमिली है। ये अभी जो अपने जी ट्वेंटी हो रहा था एक महीने पहले, इंडिया जो प्रेसिडेंट था उसका लोगो भी, उसका मोटो भी यही था, Vasudhaiva Kutumbakam, one world one earth one world, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा ये है। और इसके अंदर हम देखते हैं कि कैसे इंडिया ने लगभग 6.5 टन जो है वो मेडिकल एड पहुंचाई है गाज़ा के अंदर, ताकि लोगों को मदद मिल सके, ज़रूरत है उन लोगों को। और लगभग 32 टन जो डिज़ास्टर रिलीफ होता है वो दिया गया है इंडिया ने, और ये फ़्लाइट के थ्रू हम लोगों ने गाज़ा के अंदर भेजा है। यानी गाज़ा के अंदर तो हम लोग नहीं भेज पाएंगे क्योंकि हमने इसको भेजा है इजिप्ट में। आपने आर्टिकल की हेडिंग में ही पढ़ा कि कैसे इजिप्ट के अंदर जो है इंडिया के वो भेजा गया है। और कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि इजिप्ट और जो मान लीजिए यहाँ पे ये इजिप्ट है और यहाँ पे आपका गाज़ा स्ट्रिप है, तो बीच में जो क्रॉसिंग है जहाँ से ये लोग अपने सामान को भेजेंगे, यहाँ पे रेड रोड बना हुआ है, उस रोड के नाम को वहाँ से जो जगह है उसको बोलते हैं राफा क्रॉसिंग। तो ये आपके प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि ये आपको दे देंगे यूक्रेन और रशिया के बीच की कोई बाउंड्री, ये आपको दे देंगे आ, अलग से इंडिया और एक किसी माउंटेन की बाउंड्री, यानी कि मान लीजिए हिंदू कुश दे देंगे, तो कहेंगे मैच करो इन चीज़ों को, और फिर ये आपको दे देंगे कि इजिप्ट के और राफा की बाउंड्री, ठीक है। तो ऐसा कुछ क्वेश्चन बनने की उम्मीद है यहाँ से और बन सकता है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यही आगे बढ़ते हैं, इससे ज़्यादा इसमें देखने के लिए कुछ नहीं था। Next article is through a narrow lens in marriage equality cases, Supreme Court ends a prevailing majority majoritarian morality over constitutional morality. ये तो एक जो ऑथर है फैज़न मुस्तफ़ा एंड कुलान शर्मा, दो को ऑथर है जिन्होंने इस आर्टिकल को लिखा है और इसमें ये बता रहे हैं, बात करते हैं कि जो OCTOBER 17 को जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था सेम सेक्स जो मैरिज के ऊपर, तो इसमें इन्होंने बताया कि कैसे ये जो केस था, इस केस का नाम था सु-, Supriya Chakraborty versus Union of India, ठीक है। सुप्रिया चक्रवर्ती जी ने ये फंडामेंटल राइट के अंदर और इन्होंने डिमांड की थी कि जो स्पेशल मैरिज एक्ट है उसके अंडर जो होमोसेक्सुअल पीपल है उनको भी शादी करने का अधिकार दिया जाए, लीगल राइट्स मिले उनको।
लेकिन ये डिमांड्स हमें पता है कि तीन चीज़ों पे कोर्ट ने काम किया। पहला उन्होंने काम किया स्पेशल मैरिज एक्ट पे, उन्होंने बताया कि ये हमारे हाथ में नहीं है, लेजिस्लेचर के हाथ में है। वो इसमें कुछ अगर मान लीजिए बिल पास करवाते हैं, फिर इसके अंदर अमेंडमेंट करते हैं तो वो माना जा सकता है, यानी कि रेटिफाई करते हैं। अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन में होता है, बिल्स को और एक्ट को रेटिफाई किया जाता है, वो अगर होता है तो वो वो कर सकते हैं, ये हमारे जुरिस्डिक्शन के बाहर है। दूसरा, इस केस के अंदर दूसरा जो अहम पहलू था वो था कि क्या जो मैरिज है वो एक फंडामेंटल राइट है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ, पांच जजेस की बेंच बैठी थी, सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ ये बोला है कि नहीं, शादी एक फंडामेंटल राइट नहीं आता है। लेकिन उन्होंने ये भी माना है कि आर्टिकल 14 जो है, आप लोगों को मैं बता चुकी हूँ कि आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 32 तक, एक्चुअली 35 तक, 32 जो एक खुद में कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी है वो खुद में एक फंडामेंटल राइट है। तो 12 से लेके आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन के और 35 तक के जो ये पूरे के पूरे आर्टिकल है, इन्हें हम बोलते हैं फंडामेंटल राइट्स के आर्टिकल। इसमें हमारे जो मूलभूत अधिकार हैं उनके बारे में आर्टिकल में लिखा हुआ है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन संविधान में लिखा हुआ है। और ये आता है किस पार्ट में, अगर मैं आपसे पूछूं कि कॉन्स्टिट्यूशन के किस पार्ट के अंदर फंडामेंटल राइट्स आते हैं, तो पार्ट वन के अंदर हमें पता है यूनियन वगैरह के बारे में बात होती है, पार्ट टू के अंदर हमें सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बात होती है, और पार्ट थ्री के अंदर जो है कॉन्स्टिट्यूशन के वहाँ पे फंडामेंटल राइट्स आते हैं। तो पार्ट थ्री के अंदर जो है हमें ये देखने को मिलते हैं आर्टिकल्स, और उसी आर्टिकल 14 के अकॉर्डिंग सुप्रीम कोर्ट बोलते हैं कि कैसे जो राइट टू इक्वालिटी है, लॉ बिफोर राइट टू, मतलब right of equality before law, तो ये पूरी की पूरी लिखा हुआ है इस तरीके से। तो उसमें मतलब यही है कि कानून के सामने सब बराबर है। तो येस, इन्फ्रिंजमेंट हो रहा है लोगों का, बिल्कुल ठीक बात है, सुप्रीम कोर्ट ये मानता है, लेकिन हम इसको एज अ मतलब कि अधिकार, फंडामेंटल राइट के रूप में नहीं मान सकते हैं। और तीसरा जो इसकी स्टेटमेंट थी या तीसरा जो मुद्दा था वो मुद्दा था अडॉप्शन के ऊपर, कि क्या लोगों को अडॉप्शन, जो होमोसेक्सुअल कपल है अगर उनकी शादी नहीं हो रही है तो उनको अडॉप्शन मिलनी चाहिए। तो यहाँ पे जो फाइव जजेस का बेंच था वो दो मेजोरिटी में तीन हो चुके थे और दो थ्री रेशो टू में बट गया था, और थ्री जो जजेस थे उनका कहना था कि नहीं, ये नहीं मिला जाना चाहिए, ऐसा नहीं होगा। और जो टू जो थे, और उसमें भी उन्होंने बात बताई कि क्यों जो अडॉप्शन जो वहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशन है उस एक्ट के, उसके अकॉर्डिंग उसमें लिखा हुआ है कि इंडिविजुअल लेवल पर, यानी अगर आप अकेले किसी बच्चे को अडॉप्ट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन आप एज अ कपल, अगर आपकी कपल करना चाहते हो तो उसमें आपकी शादी मायने रखती है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का यही मानना है कि जहाँ पे इंस्टीट्यूशन में अगर शादी की बात आती है तो वहाँ पे सामाजिक तरफ से वो चीज़ वैधानिक हो जाती है कि आपको उसको कोई आसानी से कोई दूर नहीं हो सकता। और एक बच्चे की ज़िंदगी के ऊपर बात आती है तो अगर उसको किसी को देना है तो उसका पूरा फ्यूचर उस पर डिपेंड करता है। तो ऐसे ही अगर कोई रिश्तों की बुनियाद इतनी मजबूत नहीं है तो वहाँ पे उस बच्चे को नहीं दिया जा सकता, क्योंकि उसका फ्यूचर फिर से अनसर्टेन हो जाएगा। पहले से ही अनसर्टेन है, अनाथ है और फिर बाद में फिर और अनसर्टेन हो जाएगा। तो ऐसे सोचते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ से भी मना किया। यहाँ पे ऑथर जो है वो कहते हैं कि कैसे सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 21 के अंडर जजमेंट जो आ सकती थी वो नहीं दी। आर्टिकल 21 क्या होता है मैंने आप लोगों को बताया। आर्टिकल 14 से 35 तक क्या है, फंडामेंटल राइट्स। वेरी गुड। तो बच्चों अब अगर आर्टिकल 14 से 35 तक आर्टिकल जो फंडामेंटल राइट्स है उनमें से आर्टिकल 21 जो बीच में आता है तो वो भी एक फंडामेंटल राइट हुआ, बिल्कुल। तो आर्टिकल जो 21 है वो और, आ, है राइट टू लाइफ, यानी जीने का अधिकार, ठीक है। तो यहाँ पे ऑथर बोलते हैं कि राइट टू लाइफ में जीने के अधिकार के अंदर बहुत सारे राइट होते हैं, जैसे राइट टू प्राइवेसी होता है, राइट टू एडिक्वेट स्लीप होता है, सोने का अधिकार भी होता है हमारे पास कि आप सो जाओ, राइट टू फॉरगेटन होता है कि आपको भुला दिया जाए, ये भी आपका अधिकार है। राइट टू डिग्निटी होता है कि आपको जो डिग्निटी है, आपकी जो मर्यादाएं हैं, आपकी जो रिस्पेक्ट है, उसका भी अधिकार है आपके पास, ठीक है। तो ऐसे राइट्स हैं। और उस समय पे जहाँ पे होमोसेक्सुअल कपल्स को ये राइट नहीं दिया जा रहा है कि वो अपनी इंटीमेट लाइफ को कंट्रोल कर सके, वहाँ पे ये ऑथर को थोड़ा प्रॉब्लमेटिक लगता है, ये जो, जो भी वर्डिक्ट आई है, जो भी फैसला हुआ है कोर्ट की तरफ से। अब ऑथर यहाँ पे कुछ तीन चार केसेस के नाम बताते हैं, ठीक है। पहला जो केस का नाम है वो हमें पता चलता है नव, नवतेज सिंह जौहर का। Navtej, N A V T, Navtej Singh Johar, ये जो केस हुआ था ये हुआ था 2018 के अंदर, और यही वो केस है बच्चों जिसके अंदर 377 को डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया था। यानी कि अगर इससे पहले कोई भी दो इंसान जो कि सेम सेक्स के हैं, सेम जेंडर्स को बिलोंग करते हैं, तो अगर उन लोगों के संबंध शारीरिक रूप से देखे जाएंगे तो वो एक क्रिमिनल ऑफेंस माना जाएगा। जैसे कि चोरी करना एक क्राइम है, जैसे कि किसी का मर्डर करना एक क्राइम है, इसी तरीके से इन संबंधों को बनाना भी एक क्राइम था। लेकिन इस जो लैंडमार्क केस आया था इसके अंदर आज जो हमारे चीफ जस्टिस हैं, chief justice of India D Y Chandrachud, उन्हीं ने इसमें एक पार्ट दिया था, फैसला दिया था, और उस समय पे इस चीज़ को डिक्रिमिनलाइज कर दिया गया था। बच्चों फिर दूसरा केस जो जिसके बारे में हम बात करते हैं, तो दूसरे केस की यहाँ पे बात होती है कि पुत्तुस्वामी एक केस हुआ था 2017 में, बिल्कुल सेम टाइम पे जब सबरीमाला केस हुआ था, सबरीमाला हुआ था 2018 में। तो ऐसे ऐसे केसेस में हमें देखने को मिलता है कि कैसे जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने एक अहम भूमिका निभाई है, बिल्कुल बढ़ चढ़ के इन केसेस में भाग लिया और एक ऐसी जो कभी सोच भी नहीं सकता था वैसी वैसी अपनी वर्डिक्ट उन्होंने निकाली। तो इतना सब प्रोग्रेस करने के बाद यहाँ पे आके जो सुप्रीम कोर्ट है वो ऐसा झिझक क्यों गई, ऐसा ऑथर का मानना है।
और वो वहाँ पे बोलते हैं कि शायद एक काम अभी भी हो सकता है, शायद अगर दोबारा से सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ के ऊपर बैठे और इस चीज़ को रिव्यू करे तो शायद जैसा 2013 का एक केस का रेफरेंस देते हुए जिसका नाम था सुरेश कुमार कौशल, सुरेश कुमार कौशल, के के यानी कि कौशल, के से यानी कि कुमार, तो ये जो था, ये जो केस हुआ था 2013 में, इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला बदल दिया था। बच्चों यहाँ पे एक सवाल उठता है कि कैसे सुप्रीम कोर्ट अपने ही दिए हुए फैसले को एक केस के ऊपर दोबारा जब वो दूसरे केस में सुनते हैं, रिव्यू करते हैं, तो उसको बदल देते हैं। तो हाँ, हमारे इंडिया में सुप्रीम कोर्ट के पास ये एक बहुत बड़ा अधिकार है कि वो अपने फैसलों को कभी भी बदल सकता है। यानी कि अगर उन्होंने दो दिन पहले कोई और वर्डिक्ट दिया तो उसके कंट्रास्ट में अगर उन्हें ठीक लगता है तो वो उसको बदल सकते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को, जुडिशरी को क्या माना गया, गार्डियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन माना गया। तो गार्डियन यानी कि जो उसकी रक्षा करेगा, ठीक है, गार्डियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसके हिसाब से हम समझ सकते हैं कि क्यों सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला बदलने की क्षमता रखता है, वो है कि सुप्रीम कोर्ट के पास पूरा का पूरा सुप्रीम कोर्ट को संविधान में एज अ इंटरप्रेटर बोला गया है कि जो इंटरप्रिटेशन करता है, ठीक है, यानी कि चीज़ों को समझता है कि यहाँ पे लिखा क्या है, इसका मतलब मैं समझूंगा। और जब आप इंटरप्रिटेशन करते हो तो हो सकता है कि एक इंसान ने किसी चीज़ का मतलब कुछ समझा हो और दूसरा जो चीफ जस्टिस था या जस्टिस है वहाँ के, उन दूसरा कोई और समझता हो। तो ऐसे ही जो लैंडमार्क केसेस थे, मैं आपको एक बार समरी में बता देती हूँ। जैसे ए के गोपालन जो केस था, फिर ए के गोपालन केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि ठीक है, 1951 की ये बात है कि जो अगर चाहे गवर्नमेंट जो चाहे वो फंडामेंटल राइट्स को इन्फ्रिंज कर सकती है, यानी कि वो जब चाहे उन राइट्स को हटा सकती है, तोड़ सकती है। इमरजेंसी में ज़्यादातर हमें देखने को मिलता है कि जब इमरजेंसी लगती है किसी भी कारणवश वश से, तो उस समय पे जो फंडामेंटल राइट्स हैं सिर्फ आर्टिकल 19 को छोड़ के और आर्टिकल 21 को छोड़ के, इन आर्टिकल्स को छोड़ के सभी के सभी फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो जाते हैं। यानी आप वो उन आर्टिकल्स को अगर कोई ख़राब कर रहा है तो आप उसकी जो आर्टिकल नंबर 32 है, जिसका खुद एक फंडामेंटल राइट है कि आप सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो, वो आर्टिकल आपसे छीन लिया जाता है, वो अधिकार आपसे छीन लिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। लेकिन आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ वाला और आर्टिकल 19 जो है कि खुद से आप अपने बारे में यानी कि आपको बंदी नहीं बनाया जा सकता, ये सब अधिकार जो है वो फिर भी रहते हैं। और ये फिर कब आई स्टेटमेंट, पहले तो अगर सरकार चाहती तो इनको भी ख़त्म कर सकती थी, राइट। लेकिन जब सबसे लैंडमार्क जो केस होता है सुप्रीम कोर्ट की हिस्ट्री के अंदर, इंडिया की हिस्ट्री के अंदर, जब हम लीगल हिस्ट्री की बात करते हैं तो वो आता है केशवानंदी भारती केस, यानी कि केबीसी। ठीक है बच्चों, केबीसी की जब बात आती है, केशवानंदी भारती जो केस होता है वो हुआ था 1973 के अंदर। और यहाँ पे हमारा संविधान जो है उसके अंदर हमारे सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बोली थी कि सुप्रीम कोर्ट के पास यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन के पास कुछ एक बेसिक स्ट्रक्चर है और वो बेसिक स्ट्रक्चर कोई भी नहीं तोड़ सकता, लेजिस्लेचर भी उस बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं कर सकता। हालांकि उन्होंने बताया नहीं कि वो बेसिक स्ट्रक्चर में एक्चुअली है क्या, लेकिन उन्होंने ये कुछ केसेस जो आगे देखने को मिला तो उसके बाद हमें समझ में आया कि बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर प्रियम्बल आता है, फंडामेंटल राइट्स आते हैं, शेड्यूल 9 जो जुडिशियल रिव्यू का जो एक स्ट्रक्चर है वो भी एक बेसिक स्ट्रक्चर है। जैसे कि बहुत बार ऐसे एग्जाम्पल आए कि गवर्नमेंट जो करती थी वो कॉन्स्टिट्यूशन के शेड्यूल जो 9 है उसके अंदर कुछ चीज़ों को डाल देती थी। पहले 1951 तक वहाँ पे सिर्फ 18 चीज़ें थी, लेकिन बढ़ते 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 दो नाइनटीन सेवेंटी थ्री तक पहुँच के वहाँ पे तीन सौ समथिंग छियासी तक की चीज़ें डाल दी गई थी। और उस शेड्यूल में ये चीज़ थी कि उस शेड्यूल को जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता, यानी कि कोर्ट जो है उसमें उस चीज़ों को देख नहीं सकते अगर आपने उसमें कोई सामान या कोई लिस्ट है जो कोई भी बिल है, एक्ट है वो डला हुआ है तो। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस पे भी, इसको भी खारिज किया कि ये रूल भी नहीं चलेंगे, अमेंडमेंट वगैरह किस तरीके से, तो कुछ बेसिक स्ट्रक्चर है वो अभी तक खराब नहीं किया जा सकता, उसको तोड़ा नहीं जा सकता। तो ये था, और इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपने फैसलों को बार बार बदल सकते हैं, जैसे हमने देखा गोपालन केस में भी और केशवानंद भारती केस के अंदर में। आगे बढ़ते हैं बच्चों, तो नेक्स्ट आर्टिकल हमारे पास है forex swap maturity, banks get ready to return dollar five billion to RBI. तो देखो यहाँ पे क्या हुआ था, इकोनॉमी का ये आर्टिकल है, और फॉरेक्स एक्सचेंज क्या होता है, फॉरेक्स जो होता है, फॉरेक्स का मतलब होता है फोर और एक्स, और फोर से बनता है फॉरेन और एक्स से बनता है एक्सचेंज, ठीक है। तो आरबीआई ने बहुत सारे जो इंडिया के अंदर बैंक है उनको डॉलर दिए हुए थे, सिर्फ एक प्रॉमिस पे कि मैं आपको डॉलर दे रहा हूँ, लेकिन जब मुझे ज़रूरत होगी तो आप वापस से मुझे ये चीज़ें वापस दे देंगे, ठीक है। तो वही अब हम देख रहे हैं कि यूएस का जो डॉलर है वो बहुत स्ट्रांग हो रहा है, ठीक है बच्चों, और जो इंडिया का रुपी है वो डाउन हो रहा है 82.9 से जाते हुए वो 83 पॉइंट पहुंच गया था लास्ट दो दिन पहले, और इसीलिए आरबीआई जो है वो उसको 85 तक नहीं जाने दे रही है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जो आ, पैसा है यानी कि जो रुपया है इंडिया का, उसको उसकी पावर जो होगी, उसकी वीकनेस होगी, वो ज़्यादा वीक हो जाएगा। तो इसीलिए आरबीआई ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर रही है, डॉलर को अपने पास, अपने फॉरेक्स एक्सचेंज को जो है वो मजबूत बना रही है ताकि रुपए की जो वैल्यू है वो बढ़ी रहे। तो ये था। Next article, Israel hit hit Syria, Lebanon, US boost military assets. तो देखिए क्या होता है कि इसराइल के अंदर यूएस की जो डिफेंस सेक्रेटरी है ना, जिनका नाम है लॉयड ऑस्टिन, उन्होंने वॉशिंगटन से कुछ मिलिट्री को इसराइल के लिए भेजा है। तो इससे इसराइल के अंदर आ गई है पावर, मतलब इसराइल को मजबूत समझा जा रहा है, क्योंकि लेबनान ने सबसे पहले जहाँ पे सीरिया और लेबनान जो है इसराइल की कंट्री है सीरिया, अगर आप मैं, मैं बताऊँ मैप बना के तो मान लीजिए ये इसराइल है, ठीक है। इसके अगर आप इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पे सीरिया है, ब्लू लाइन से आपको मैं रेड से बना देती हूँ, देखिए ये सीरिया है, ठीक है।
अगर आप इसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पे है जॉर्डन, ओके। अगर आपके, आप इसके ऊपर ग्रीन से ही देख लीजिए, अगर आप ऊपर से देखेंगे तो यहाँ पे है लेबनान, और अगर आप यहाँ इसके साइड में, यहाँ पे तो मेडिटेरेनियन सी ही है, राइट, ये तो मेडिटेरेनियन सी है, तो यहाँ पे कोई देश आता ही नहीं है। तो जब यहाँ पे इसके नीचे की तरफ हम बात करेंगे तो आता है इजिप्ट, और ये सीरिया, इजिप्ट, इन सब के साथ जॉर्डन, इन सबसे जो इसराइल है उसकी बनती नहीं है। इसराइल को लोग एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं और सीरिया में जो है वो यहाँ पे अटैक करने को तैयार है। तो इसराइल ने भी एक एयर स्ट्राइक की है, अ, बिल्कुल बॉर्डर जो है लेबनान का वहाँ पे, और पता नहीं इससे हो सकता है कि मिडल ईस्ट के अंदर बहुत सारे मतलब कि सारे देश एक साथ युद्ध में कूद पड़े, ऐसा भी सिचुएशन आ सकती है, और ऐसा नहीं भी हो सकता है क्योंकि बहुत कंट्रीज जो है वो बीच में आ चुकी हैं, मीडिएशन करवाने को है, डिस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा देखने को पड़ रहा मिल रहा है। इवन जो गाज़ा की मिनिस्ट्री है वहाँ ने उसने बताया कि पिछले 24 घंटों के अंदर दो सौ छियासठ जो लोग हैं उनकी मौत हो चुकी है, 266 पीपल जो है वो मर चुके हैं, और उनमें से 117 लोग जो थे वो बच्चे थे, चिल्ड्रन थे। आप फोटो देख सकते हैं कि एयर स्ट्राइक की वजह से कैसे, आ, ये देखिए कैसे लोग जो हैं वो बिल्कुल उनके बिल्डिंग्स टूटी हुई हैं, लोग नीचे फंसे हुए हैं और ये सर्वाइवर जो है इनको सर्वाइव करवा रहे हैं। देखिए कैसे बाहर निकल रहे हैं यहाँ से। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक पीपल जो यहाँ पे दबे हुए हैं मलबे के नीचे, और यहाँ पे जो सर्वाइवर्स हैं ये निकल कर बाहर जाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे आप अगर इसको देखेंगे तो ये, अ, स्ट्रक्चर है, अ, जिसके ऊपर आपको लिटा के कोई बीमार है उसको बाहर निकाला जा सकता है। तो ये यहाँ का आज का न्यूट्री, अ, आर्टिकल था। नेक्स्ट हम देखते हैं वियना कन्वेंशन के बारे में। तो वियना कन्वेंशन के बारे में बच्चों मैंने आप लोगों को बताया था कल के उसमें कि कैसे कनाडा ने इंडिया के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि इंडिया जो है वो वियना कन्वेंशन की जो, अ, बातें हैं उनको नहीं मान रहा, और कनाडा का जो साथ दिया इस चीज़ में वो दिया यूएस प्लस यूके दोनों ने। ठीक है बच्चों, तो यूएस और यूके जो है उन दोनों ने इस बात को कहा कि इंडिया ने जो डिप्लोमेट्स को वापस भेजा है, इंडिया ने जो स्टेप लिया है वो वियना कन्वेंशन को तोड़ता है। तो यहीं पे मैं आपको समझा देती हूँ कि वियना कन्वेंशन क्या होता है। वियना एक्चुअली 1961 के अंदर एक मीटिंग होती है यूनाइटेड नेशंस के अंदर, और उसके अंदर बहुत सारे देशों को ये बात समझाने को बोली जाती है, ये बात मानने को बोली जाती है कि हम सभी देशों के लिए कुछ कॉमन, यानी कॉमन सभी के लिए होंगे जो रूल्स एंड टर्म्स बना देते हैं कि देखो कोई भी काम होगा तो ये सब ऐसे ही करेंगे। ठीक है, तो यूएन जो हो गया वो इसका कैप्टन हो गया एक तरीके से, उसकी पूरी टीम होगी, ये सब लोग करेंगे। इंडिया ने उसमें साइन किया है और उसके अकॉर्डिंग ये था किस चीज़ पे, डिप्लोमेट्स के ऊपर। तो डिप्लोमेट्स की बात हो रही है यहाँ पे, तो ये बच्चों डिप्लोमेट्स के ऊपर ही था। और डिप्लोमेट्स को यहाँ पे जो सबसे बड़ी पावर जो दी गई थी इस वियना कन्वेंशन में, ये वो ये दी गई थी कि डिप्लोमेट्स अगर किसी भी होस्ट कंट्री में जाते हैं, मान लीजिए कनाडा के डिप्लोमेट्स हमारी कंट्री के अंदर थे, 41 थे, तो यहाँ की जो गवर्नमेंट है वो उनके ऊपर कोई भी ऑफेंस नहीं लगा सकती है, उनको किसी भी कोर्ट में नहीं लेके जा सकती है, उनको बंदी नहीं बना सकती, उनको जेल में नहीं डाल सकती है, उसके ऊपर कोई मुकदमा हो ही नहीं सकता। ठीक है, तो ये सबसे बड़ी इम्यूनिटी दी गई थी डिप्लोमेट्स को।
अगर मैं थोड़ा सा एंशिएंट टाइम की भी बात करती हूँ यहाँ पे, तो हमें समझ में आता है कि कुछ ऐसा ही कल्चर इंडिया में पहले भी देखने को पड़ता है। चाहे वो कहीं पे हम जब बात करते हैं हनुमान जी की, जो जाते हैं श्रीलंका में एज अ दूत बन के, तो उनकी पूंछ में वहाँ पे आग लगा दी गई थी, तो वहाँ पे भी मिनिस्टर्स को आप देख सकते हैं कि कैसे उस समय पर वो कह रहे हैं कि ये दूत है और दूत के साथ ये व्यवहार नहीं हो सकता। तो इसीलिए यहाँ पर भी कराया गया ताकि जो पॉलिसी है सभी देशों की वो एक दूसरे से मित्रतापूर्वक रह सके। इसीलिए बहुत सारे rules and regulation international court, international law के अंदर है, ठीक है। सभी देशों के अपने अपने कानून है, अपने अपने कोर्ट है, लेकिन सभी के ऊपर एक इंटरनेशनल कानून भी है जो सभी देशों को मानना पड़ता है। लेकिन वो इतना ज़्यादा बाउंडिंग भी नहीं है कि आपको बिल्कुल ही वो करना, उसी के सहारे चलना, नहीं। कंट्री अपना अपना अपनी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको चलाने के लिए अपना अपना कानून बना सकती हैं। तो <coughs> सॉरी, तो इसके बाद हमें देखने को मिला कि 1961 के अंदर ये कन्वेंशन आ गया था और उसके बाद से इंडिया के ऊपर अब ये इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने इसको तोड़ा है, ठीक है, कन्वेंशन को। और ये इंडिया के ऊपर इल्ज़ाम लगा कि कैसे इंडिया ने इस कन्वेंशन को तोड़ दिया है, अमेरिका सभी लोगों ने, लेकिन इंडिया ने इसके रिस्पॉन्स में बोला कि हमने कोई कन्वेंशन को नहीं तोड़ा है। उसी कन्वेंशन के जो रूल्स हैं उसका जो आर्टिकल 21 है उसके अंदर ये साफ-साफ लिखा हुआ है कि आप डाउन साइज कर सकते हो, यानी जितने मेंबर, अ, डिप्लोमेट्स जो इंडिया के हैं कनाडा के अंदर 20 और कनाडा के 41, तो इसमें कोई बैलेंस नहीं दिख रहा। और इंडिया ने सिर्फ इसी के अंदर ये बोला था कि हमारे जो, आप एक काम करिए, आप इनको सबको मत लीजिए, आप इनको कम कर दीजिए, डाउन कर दीजिए, ठीक है। तो ये इंडिया का कहना था, तो इन्होंने कोई वो तोड़ा नहीं है। तो हमारे लिए वियना कन्वेंशन ज़रूरी था, प्रीलिम्स के ऊपर इस पर सवाल आ सकता है, बिल्कुल न्यूज़ में है, तो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे हम चलते हैं next article, has Bidenomics worked. तो ये बाइडनॉमिक्स जो है क्या वो वर्क की है? देखिए पहली बात तो बाइडनॉमिक्स है क्या, ठीक है। तो 2024 के अंदर जैसे इंडिया के अंदर इलेक्शन होने वाले हैं, ऐसे ही 2024 में यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं उनके लिए भी इलेक्शन होने वाले हैं, ठीक है बच्चों। तो वहाँ पे जो इलेक्शन होने वाले हैं, अब की बार जो दोबारा से जिसको हराया गया था डोनाल्ड ट्रंप को, जो बाइडन के द्वारा, वही दोबारा से होने वाला है। एक इन्हीं दोनों के बीच में इलेक्शन होगा, क्योंकि ये अभी इलेक्शन में शायद दोबारा उठ सकते हैं, ऐसा बिल्कुल माना जा रहा है। वो बिल्कुल पॉलिटिक्स में इंडल्ज है। और जो बाइडनॉमिक्स है अभी इसके आधार पर पता चलेगा कि कितना जो अमेरिका की सोसाइटी है वो उस चीज़ को मानती है या नहीं। हमारे लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसीलिए मैं इसको बहुत शॉर्ट में आपको समझाने वाली हूँ, ठीक है। तो बाइडनॉमिक्स है क्या? देखिए बाइडन, आप देखिए जो बाइडन है, ठीक है, तो ये बाइडन है जो बाइडन का, और नॉमिक्स मतलब कि इकोनॉमिक्स की वो कैसे कर रहे हैं। तो सिंपल सा अगर मैं बाइडन प्लस नॉमिक्स को जोड़ूं तो बाइडनॉमिक्स हो जाता है, राइट। और इसीलिए बाइडन इकोनॉमिक होगा यहाँ पे, तो इको को काट के नॉमिक्स बना दिया गया, ऐसे ही शब्द बनते हैं। तो इससे हमें समझ में आता है कि जो भी पॉलिसीज, जो भी काम, जो भी जो टैक्स वगैरह से रिलेटेड, एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेटेड जो भी काम बाइडन की गवर्नमेंट ने किया है, यानी कि वो काम बाइडनॉमिक्स कहलाएगा, ठीक है। ये तो आप लोगों को इजीली समझ में आ गया होगा।
लेकिन ये बाइडनॉमिक्स एक्चुअली में है क्या? तो ये बाइडनॉमिक्स जो है ये एक्चुअली में जो मान लीजिए नाइनटीन जब एटीज़ की बात थी ना, तो वहाँ पे यूएस के प्रेसिडेंट जो होते थे उनका नाम था रोलांड रफन, रोनाल्ड रेगन। तो ये जो होते थे रेगन, रोनाल्ड रेगन, इन्होंने एक्चुअली में एक, अ, टॉप से डाउन अप्रोच चलाई थी। मान लीजिए ये टॉप है, ठीक है, यहाँ पे आपका कोई पहाड़ है और यहाँ पे पहाड़ आप देख पा रहे हैं, तो इसका स्लोप है, स्लोप होता है जो जिससे आप नीचे आ रहे हैं, यहाँ पे स्लोप है, यहाँ पे बॉटम है। तो अगर कोई इंसान पहाड़ पे चढ़ा हुआ है यहाँ पे, अगर वो पहाड़ पे चढ़ने के बाद नीचे उतर रहा है तो इसको बोलेंगे डाउन से टॉप, अ, टॉप से डाउन, राइट, यानी कोई ऊपर से नीचे आ रहा है। तो कोई भी काम अगर आप, अ, किसी सोसाइटी के सबसे ऊपर से करोगे तो उसको टॉप टू डाउन अ, अप्रोच बोला जाता है। ऐसे ही अगर कोई इंसान बॉटम से ऊपर जाएगा तो बॉटम टू टॉप अप्रोच हो जाएगी। ये समझ में आ गया होगा आप लोगों को। तो रोनाल्ड रेगन ने जब वो अमेरिकन ड्रीम जो था उसको बनाना चाहते थे, इंटर्न, इंटरप्रेन्योरशिप को बनाना चाहते थे, आई थिंक अमेरिकन ड्रीम के साथ सभी लोग फेमिलियर जरूर होंगे। तो अमेरिकन ड्रीम जो था वो था कि बिजनेस के लिए, ठीक है, कि लोगों को ऐसा सपना दिखाना, जैसे इंडिया में मुंबई, मुंबई जो है वो एक सपनों का शहर माना जाता है, द सिटी ऑफ ड्रीम्स, वैसे ही अमेरिका को द सिटी ऑफ ड्रीम्स बोला गया कि वहाँ पे काम करो, आओ, इंटर, अ, बिजनेस बनाओ, एंटरप्रेन्योरशिप करो, कुछ भी करो, मतलब कि ठीक है, यहाँ पे आपके सपने पूरे होंगे। अलग-अलग देशों से वहाँ पे लोग आए और इसीलिए वो चीज़ फेमस भी हुई। और भी जो इंडिया में चल रहा है मेक इन इंडिया, वो भी कहीं ना कहीं ऐसे ही इन्फ्लुएंस्ड बोल सकते हैं, या फिर वो भी एक इसी तरीके की पहल है, ठीक है। तो इस चीज़ को बनाने के लिए इन्होंने बहुत सारे टैक्सेस में कट कर दिए कि जो कॉरपोरेट होते थे, अगर मान लीजिए वो थर्टीन परसेंट टैक्स देते थे तो उनके टैक्स को इन्होंने काट के कर दिया छः परसेंट तक, और जो आम इंसान से उनसे लेने लगे टैक्स मतलब ज़्यादा। तो इससे क्या हुआ, जो रिच था वो ज़्यादा रिच होने लगा और जो पुअर था वो क्या होने लगा, पुअरर होने लगा। जो गरीब था वो और भी ज़्यादा गरीब हो गए और जो अमीर थे वो और भी ज़्यादा अमीर हुए। हालांकि शॉर्ट टर्म में इसके यूएस की जीडीपी और ग्रोथ के लिए फ़ायदे बहुत दिखाई दिए, लेकिन जब बात आती है लॉन्ग टर्म की तो वो फ़ायदे बिल्कुल नेग्लिजिबल हो जाते हैं, क्योंकि सोसाइटी जो है वो इतना ज़्यादा डिवाइड हो गई थी। डोनाल्ड ट्रंप पे बात आती है फिर, तो डोनाल्ड ट्रंप के बिल्कुल, डोनाल्ड ट्रंप जो है वो उन्होंने अपनी इमेज ही बदल दी। जैसी इमेज बहुत सालों से इंडिया की थी या सॉरी यूएस की थी। अब मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, ठीक है। <clears throat> इमेज होती क्या है, पहली बात तो देखिए, जैसे मैंने अभी पहला ही हम लोगों ने आर्टिकल पढ़ा कि कैसे इंडिया ने हेल्प भेजी है, और ये हेल्प हम दस बारह बार गिनवा सकते हैं एक साल के अंदर, ठीक है, कहीं कहीं भेजता है। तो वहाँ पे हमें इंडिया की इमेज जो है वो इन्फ्लुएंस दिखती है वासुदेवाय कुटुंबकम से, यार राइट, कि इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। अगर कोई बाहर का देख रहा है, मान लीजिए हम इंडिया को नहीं जानते, हम कहीं किसी और देश में, हम स्वीडन में हैं, ठीक है, मान लीजिए हम स्वीडन में बैठे और हमें पता चलता है, हमने ये न्यूज़ पढ़ी कि इंडिया जो है उसने, अ, ऐसे मदद भेजी है, तो हमें क्या समझ में आएगा कि अच्छे ठीक है भाई, दूसरों के दुख में शामिल हो रहे हैं, very good, as a country as a person वहाँ के ठीक होंगे। तो ऐसे इस तरीके से देखते हैं। और अगर हमें समझ में आ रहा है कि कोई लोग लड़ रहे हैं, हमास ग्रुप ही है जैसे, या कोई और लड़ रहे हैं, उनके अलग अलग चीज़ है, लेकिन इतने सिविलियंस की जान जा रही है, तो वहाँ पे हमारी जो इमेज है उस कंट्री को लेके, आप Before because of our prejudice, because क्योंकि हमें कुछ चीज़ ठीक लगता है, कुछ चीज़ ठीक नहीं लगता है, तो वो बायसनेस रहते हुए भी हम उस चीज़ को नापसंद करेंगे। तो इसी तरह इमेज जो इंडिया की बनी है उसी तरह इमेज कुछ यूएसए की भी थी, ठीक है। और यूएसए की इमेज क्या थी कि वो बिल्कुल प्रोग्रेसिव है, हर चीज़ में काम करना चाहता है। लेकिन जब 2018 के अंदर डोनाल्ड ट्रंप वहाँ पे आते हैं तो वो क्या करते हैं कि वो आके इस यूएसए की जो इतनी पुरानी एस्टैब्लिश्ड जो इमेज थी और जो इंडिपेंडेंस डिक्लेरेशन है यूएसए का, जिससे हमारा प्रियम्बल भी थोड़ा थोड़ा इन्फ्लुएंस है, ऐसा उन्होंने बिल्कुल उसमें लिखा गया है, उन सबको उन्होंने बिल्कुल बदल दिया, रेडिकल रिफॉर्म्स लेके आए वो बिल्कुल, ठीक है। और रेडिकल रिफॉर्म्स में पहला उन्होंने क्या किया, इसका एग्जाम्पल देख सकते हैं। पहला उन्होंने जो पेरिस अग्रीमेंट क्लाइमेट के ऊपर था, Paris agreement of climate change, उससे अपने देश को बाहर निकाला। वो कह रहे कि क्लाइमेट चेंज वगैरह कुछ नहीं है, हमें कोई लेना देना नहीं है। और वो इसीलिए कह रहे थे क्योंकि पेरिस जो अग्रीमेंट था उसके अंदर बोला गया था कि जो मान लीजिए अब सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन जो की थी उन कंट्रीज़ ने की थी, ठीक है, लेकिन अब जो उसका भुगतान है वो बहुत सारे अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ को करना पड़ता, पड़ रहा है, और अगर वो अभी ईंधन या इन चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो उनकी कंट्री की ग्रोथ होगी ही नहीं, ठीक है। तो इसमें बात आई थी कि जो जिन कंट्रीज़ ने पहले ज़्यादा रिसोर्सेज का यूज़ किया है, जिनकी वजह से क्लाइमेट चेंज इतना ज़्यादा बढ़ा है, वो कंट्रीज़ पैसा इन लोगों को दे ताकि ये लोग जो अपनी इकोनॉमी को चलाए उनको कंपनसेशन दे। तो इस चीज़ से वो लोग पीछे हट गए थे। दूसरे ऐसे ही और भी रेडिकल रिफॉर्म्स हमें देखने को मिलते हैं उनकी गवर्नमेंट ने। तो बाइडन जो है उन्होंने आके इन सब चीज़ों को बदला है, यानी जो भी रोनाल्ड और डोनाल्ड जो दोनों प्रेसिडेंट रहे हैं, इन दोनों के खिलाफ बिल्कुल अपोजिट समझ सकते हैं बाइडन इकोनॉमिक्स को, कि उन्होंने बोला कि आप लोगों ने इतना वाइड क्रिएट कर दिया है, मैं सोसाइटी से अनइक्वालिटी को घटा दूंगा, बिल्कुल ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। और इसी तरीके से उन्होंने अपनी पॉलिसीज़ बनाई और इसी को बोला जाता है बाइडनॉमिक्स, ठीक है। आप समझ पा रहे होंगे बच्चों। अभी देखिए इसका फ़ायदा क्या हुआ, इसका फ़ायदा ये है कि जीडीपी जो है बाइडन के उसमें वो बढ़ गई है, बिल्कुल बढ़ी है। हम यहाँ पे ग्रोथ में देख सकते हैं कि कैसे यहाँ से शुरू हो रही थी बाइडन के आने के टाइम तक, और ये आप यहाँ पे इंक्रीज देख पा रहे हैं, इसका यहाँ पे देख पा रहे हैं। और लेकिन इसका अनहैप्पी क्यों है, क्यों है ऑथर इस आर्टिकल को लिख रहा है, क्योंकि वाइड अभी भी मतलब गैप अभी भी देखने को मिलता है। ये जरूर है कि इनकम बढ़ी है, ग्रोथ जो है वो भी बढ़ रही है लोगों की, आप देख, देख ही पा रहे हैं बिल्कुल अच्छे से इस डायग्राम को देखिए। लेकिन आप ये भी देख पा रहे हैं कि यहाँ पे गैप फिर भी है अमीरों के बीच में, मिडिल के बीच में, और ये शायद अभी तक रहता ही है, तो ऐसा नहीं हो सकता कि दो दिन में चार दिन में ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अब सेकंड देखिए अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी में भी कमी आई है। तो ये आप देख पा रहे हैं कि कैसे जो बेरोजगारी 6.25 समथिंग के करीब थी वो आके 3.2 तक हो गई है और ये डाउन आई है इस तरीके से, ठीक है, डाउन आ रही है, हम इसको देख पा रहे हैं। तो अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी से भी इसमें कमी मिली है। तो ये सब बाइडनॉमिक्स था। हो सकता है प्रीलिम्स में इससे कोई क्वेश्चन आ जाए, बस उससे ज़्यादा इसकी इंपॉर्टेंट है भी नहीं।
नेक्स्ट आर्टिकल बच्चों, नेक्स्ट आर्टिकल है Jagannath temple treasure room row over its opening. तो देखिए क्या होता है, 2018 के अंदर जगन्नाथ का जो टेंपल है, शायद आप लोग जानते होंगे कि ये ओडिशा के अंदर है, और ये भी मैं आपको बता देती हूँ कि ओडिशा के जो सीएम है उनका नाम है नवीन पटनायक, ठीक है। तो जो ओडिशा के सीएम है और जो हाई कोर्ट है ओडिशा का, उसके पास एएसआई एक रिपोर्ट भेजती है 2018 के अंदर, और वो बताते हैं कि ये जो जगन्नाथ टेम्पल है इसका जो ये ट्रेजर रूम है, ट्रेजर रूम क्या होगा, खजाना का रूम, इसको हिंदी में बोलते हैं बच्चों, यहाँ पे लिखा हुआ है कि हिंदी में इसको बोलते हैं, एक सेकेंड दीजिए मुझे, रत्ना भंडार यानी रतन भंडार। रतन भंडार से क्या मतलब है आप लोगों का, रत्नों से भरा हुआ भंडार, तो रतन भंडार बोलते हैं इसको। और ये एएसआई ने बोला कि इसमें काम करना है हमें, और एएसआई क्या है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। इन्होंने बोला कि यहाँ पे रिपेयर करने की बहुत ज़रूरत है, इसलिए इसको खोल दीजिए। अब हमें पता है कि ओडिशा के अंदर जो है इलेक्शन होने वाले हैं, और अभी बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही इस चीज़ पे लगी हुई है कि वहाँ पे इस चीज़ का दरवाज़ा खुलवाया जाए। लेकिन जब हाई कोर्ट ने इसकी परमिशन दे भी दी थी तो उसके बाद जो वहाँ के कलेक्टर थे अरविंद अग्रवाल, जो उस मंदिर के ट्रेजर सिस्टम को संभालते थे, उसको उन्होंने बोला कि चाबी गुम हो गई है, और उसके बाद वो अभी तक नहीं खुला। लेकिन जब हम पहले जाते हैं कि ये ट्रेजर रूम आज से पहले खुला कब था, तो ये खुला था 1978 में। लास्ट टाइम ये 1978 में खुला था, लगभग 30 साल से ज़्यादा का टाइम हो गया है और ये जो है अभी तक नहीं खुला है। जब ये खुला था लास्ट टाइम में, तो उस टाइम के जो लॉ मिनिस्टर थे प्रताप जैन उनका नाम था, उन्होंने इसमें बताया था कि इसके अंदर लगभग 12,831 भारी रखी हुई है गोल्ड की, और एक भारी जो है उसका वजन है ग्यारह पॉइंट छियासठ ग्राम, और एक तोले में वजन होता है गोल्ड की अगर मैं बात करूँ तो 10 ग्राम। तो ऑलमोस्ट जो है ये तेरह हज़ार तेरह हज़ार तोले का जो सोना है वो इस मंदिर के उसमें रखा हुआ है। ऐसे ही लगभग साढ़े बाईस हज़ार के जो सिल्वर के बर्तन है बारी के, तोले के यानी कि, वो भी वहाँ पे रखे हुए हैं, ठीक है। तो इतना उन्होंने अपनी इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे बताया था गवर्नमेंट को, और अभी ये खुल नहीं रहा है, इसके ऊपर मुद्दा है। आगे इसमें जो इन्फॉर्मेशन आएगी हम बाद में करेंगे। आर्ट एंड कल्चर के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जगन्नाथ का टेम्पल है, वहाँ से वो होती है तीन जो है ये डेटी है। आप, आप में से कोई मुझे बता सकता है कि ये डेटी जो है वो किसके लिए है, ये मंदिर किसके लिए है? तो अगर कोई लोग नॉर्थ इंडिया से, तो मैं उनको इजी करने के लिए बता देती हूँ कि ये मंदिर जो है वो लॉर्ड कृष्णा को, जो कृष्ण भगवान है उनको समर्पित है, ठीक है, लॉर्ड कृष्णा को। साथ में उनके जो बलराम भाई हैं उनको भी यहाँ पे रखा गया है, और उनकी जो बहन है सुभद्रा उनको भी, उनकी तीनों की डेटी है बिल्कुल एक ही जगह पे रखी गई है। और यहाँ पे इनको, इनका नाम से जाना जाता है, लॉर्ड कृष्णा को मंदिर में उड़ीसा के अंदर जाना जाता है लॉर्ड जगन्नाथ के नाम से। लॉर्ड जो बलराम है उनको जाना जाता है भद्रबाहु के नाम से, और जो लॉर्ड सुभद्रा जी हैं उनको तो सुभद्रा के नाम से ही जाना जाता था। तो तीन ये डेटीज़ हैं जिनके इस तरीके से जाना गया है। तो ये आर्टिकल में और कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं। Last article of the day बच्चों, तो आज का न्यूज़पेपर का आखिरी आर्टिकल हम हम पहुँच गए हैं और इसमें हमें देखना है कि कैसे amid divide Bedouin Arab serving in the Israeli army history present. तो कैसे जो पैलेस्टाइन है, मुस्लिम्स हैं, अरब्स हैं, वो एक अलग देश की मांग कर रहे हैं, लेकिन उसके अंदर भी जो एक बेडियोन अरब्स है उसके अंदर वो इसराइल के आर्मी में जो है सर्व कर रहे हैं। तो कैसे ये सब कुछ कैसे हुआ इसके बारे में थोड़ा बात कर रहे थे। कुछ दिनों पहले, अभी जस्ट दो तीन दिन पहले एक वीडियो आया जिसमें एक बेडियोन जो मुस्लिम था, अरब जो था, वो अशरफ नाम का इंसान को मिलिट्री की कमांडर है, वो इसराइल की जो मिलिट्री होती है उसको जाना जाता है I D S F के नाम से, यानी कि इसराइली डिफेंस फोर्स के नाम से। उसके वो कमांडर थे और बहुत सारे सोल्जर उनको धन्यवाद कर रहे थे कि हमास के खिलाफ उन्होंने कितनी अच्छे से कमांड निभाई। तो अब इनकी हिस्ट्री में जाते हैं, अगर हिस्ट्री में जाएँ तो ये लोग जो थे बयोदिन जो अरब होते थे वो बहुत नोमैडिक टाइप ऑफ पीपल होते थे। नोमैडिक को हिंदी में क्या बोलते हैं? घुमंतु, यानी ये घूमते रहते थे। और आप लोगों को ये बात समझ में जरूर आई होगी कि जब कोई घूमता है एक जगह से लेके दूसरी जगह तक तो उसका पूरा जीवन यापन किस चीज़ पर डिपेंडेंट होता है? लाइफ स्टॉक के ऊपर, यानी कि जानवरों के ऊपर। तो वो ज़्यादातर एनिमल्स के साथ ही आपने किसी के जीवन देखा होगा। अगर कोई घुमंती लोग हैं, आज तक भी देखा जाता है बहुत सारे स्टेट्स में कुछ कुछ पार्ट बहुत कम हो गया, लेकिन अभी भी देखने को मिलता है। तो ये इस तरीके के थे। लेकिन ये समथिंग जब ऑटोमैन एम्पायर जाता है और नाइनटीन एटीज़ के टाइम पे, नाइनटीन मतलब कि सेवनटीन एटीज़ एटीज़ के टाइम पे जाके ये लोग क्या करते हैं, अरब के अंदर थोड़े सेडिमेंट्री होने लग जाते हैं, मतलब थोड़े से सेटल होने लग जाते हैं वहाँ पे कि ठीक है सेडेंट्री लाइफ हम जो है अब सबसे जिएंगे, अब सिर्फ घूमना वगैरह बहुत हो गया, और इनकी जनरेशन जो आने वाली है वो वहाँ पे रहने लग जाती है, ठीक है। लेकिन जब इसराइल बनता है, फिर इसराइल बनने के बाद 1948 और 1949 में जस्ट एक साल बाद ही बनने के इसराइल और अरब के बीच में युद्ध होता है, ठीक है बच्चों। इसराइल और अरब के बीच में युद्ध होता है 1948 से 1949 के बीच में। और उस समय पे जब हम देख पाते हैं कि ये बेदुइन जो अरब थे ये इसराइल के अंदर ही सेटल्ड थे उस एरिया में, और उस समय पे ये लोग इन्फॉर्मेशन देते हैं इसराइल को, यानी कि इसराइल का साथ देते हैं और वो लोग जीतते भी हैं। तो उसके बाद से ही इनको वहाँ का परमानेंट सिटीजनशिप मिल जाती है। जस्ट फिफ्टीज़ के अंदर ही इनको इसराइल के सिटीजन्स बना दिया जाता है इस पूरी कम्युनिटी को, और इनको सेटलमेंट दी जाती है एक जो मतलब कि एरिया है, काइंड ऑफ डेजर्टेड एरिया है वहाँ पे निगेव नाम से, ठीक है। वहाँ पे आज तक ये लोग वहाँ पे रहते हैं। और उसके बाद ये वॉलेट मतलब कि मिलिट्री में भी इनको सर्विस मिलती है। और हमें ये भी पता है कि इसराइल की मिलिट्री के अंदर वॉलंटरी नहीं होता है, यानी कोई भी इंसान परमानेंटली ऑब्लिगेटरी होता है कि अगर कोई भी अडल्ट जो है 18 से ऊपर हो जाता है एज में, 18 से 30 के बीच में, तो उसको अपने जीवन में आर्मी के अंदर सर्विस देनी ही पड़ेगी, इररिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर, ठीक है। यानी आपका आप आदमी हो औरत हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर आपकी एज 18 साल से ऊपर हो गई है तो आपको आर्मी में जाके सर्विस देनी पड़ेगी।
लेकिन अब सवाल यहाँ पे भी उठता है कि इसराइल ने इनको परमिशन दी है रहने की, इनको सिटीजन्स माना है इसराइल का, तो क्या इन लोगों के ऊपर भी ये बात जाहिर है कि इन लोगों को भी जाके वहाँ पे देना पड़ता है सर्विस? तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं बच्चों कि ऐसा नहीं है। यहाँ पे इन लोगों के ऊपर, इन बेडुइन अरब्स को वॉलंटरी है कि आप लोग अगर सर्विस देना चाहते हैं तो आप लोग दे के दे सकते हैं, आ जाइए। अगर मैं आप लोगों से पूछूँ तो क्या इंडिया में ये वॉलंटरी है या ऑब्लिगेटरी है? जी सोचिए, नहीं, इंडिया के अंदर ऑब्लिगेटरी नहीं है। अगर ऑब्लिगेटरी होता तो आप में से बहुत सारे बच्चे जो अभी अठारह से ऊपर हो गए तो वो अभी आर्मी में होते, सब कुछ छोड़ के यहाँ पे पढ़ नहीं रहे होते बैठ के, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिया के अंदर वॉलंटरी है, जिसको सर्विस करने का मन है वो जाए, टेस्ट क्लियर करे और पा ले उस पोजीशन को, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए कि कैसे इसराइल ने बहुत सारे जो उनके 1948 में और जो नाइनटीन बाद में नाइनटीन नाइन्टी थ्री में जो आर्मी के अंदर लोग थे अरब्स के, यहाँ पे इसराइल के अंदर उन लोगों की डेथ हुई थी और उसके ऊपर ये मेमोरियल बनाया गया है एक हिल के ऊपर, गैलीली इसका नाम है हिल का। और यहाँ पे दो आप लैंग्वेज देख सकते हो, ऊपर ये हिब्रू लैंग्वेज है तो मैं नाम पढ़ के आप लोगों को बता नहीं सकती क्योंकि मैं हिब्रू नहीं जानती हूँ। सेकेंड लैंग्वेज आप ये देखिए अरेबिक में लिखा हुआ है और मैं अरेबिक भी नहीं जानती हूँ, तो ये तो थोड़ा अनफॉर्चुनेट हो गया है। तो आप इसी से काम चलाइए और I hope कि आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा आज का न्यूज़पेपर। तो थैंक यू सो मच। अगर अभी भी आप साथ हैं तो have a nice day, have a great day, all the best बच्चों।